दोस्तों रेल विकास निगम लिमिटेड की बात करें, स्टॉक ने आज कमाल ही कर दिया। अब आप देख सकते हो कि स्टॉक बिल्कुल दो सौ तक पहुंचने को तैयार है। थर्टी रुपीज़ का स्टॉक दो सौ के पास, यानी जिसने भी R V N L में निवेश किया है वो मालामाल हो चुका है। और इस तेजी के पीछे वजह बनी सरकार की तरफ से G twenty के दौरान किया गया एक बड़ा रेलवे और शिप कॉरिडोर की अनाउंसमेंट, जो यहाँ पे इंडिया से होके यू एस तक जाएगा, और उसने पूरा माहौल बदल दिया। वैसे तो R V N L लगातार दौड़ ही रहा है, काफ़ी समय से देखें तो काफ़ी शानदार इसने रिटर्न दिया है। आगे की क्या संभावना उसको समझने की कोशिश करेंगे, क्या है मार्केट एक्सपर्ट की राय। दूसरी तरफ अगर हम I R F C की बात तो इसने भी एक नया इतिहास रच दिया है। वन लाख करोड़ के मार्केट कैप में शामिल है और इंडिया की top ten P S U company में शामिल हो गई है। आप ये देख ही सकते हो कि जब I P O आया था तब कोई खरीदार नहीं थे, काफ़ी समय तक स्टॉक लगातार इक्कीस से पच्चीस के बीच में रहा और उस समय लगातार मैंने आपको मोटिवेट किया, लगातार वीडियो बनाए। आप चाहे तो पिछले साल के सितंबर के सारे वीडियो जाके देख सकते हैं, हर तीन दिन के बाद वीडियो बनाए और कहा कि इसमें आपको निवेश करना चाहिए। लगातार वो मोटिवेट किया, जबकि उस समय प्राइस नहीं बढ़ रही थी। आज उसका फल देखने को मिल रहा है। काफ़ी लोग कह रहे कि सर आपने कब बोला था, आप जाके वीडियो देख सकते हो, पुराने बहुत सारे वीडियो है, रेगुलरली I R F C के ऊपर वीडियो बनाए हुए, क्योंकि मुझे विश्वास था कि ये स्टॉक दौड़ेगा। तो चाहे R V N L हो या I R F C है, लगातार मैंने बताए हुए कि स्टॉक दौड़ेंगे और अब दौड़ना शुरू हो चुके हैं और अभी इनकी रफ्तार बाकी है, आगे बहुत सारी संभावना है। लेकिन फ्रेंड उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले रेल विकास निगम लिमिटेड की बात करें, स्टॉक की शुरुआत एक सौ उनहत्तर पर हुई, शुरुआत पॉजिटिव हुई क्योंकि क्लोजिंग थी फ्राइडे की एक सौ बासठ पर। इंट्राडे में एक सौ इक्यानवे का एक ज़बरदस्त नया हाई बना है, लो है एक सौ अड़सठ का। तो आप देख ही सकते हो कि शानदार प्रदर्शन किया है। अंत में एक सौ नब्बे पर क्लोजिंग रही, जहाँ पे सोलह पॉइंट नौ आठ परसेंट की बम्पर तेजी देखने को मिली। और आप ये देख ही सकते हो कि बहुत ही बेहतर रिटर्न दिया इसने। यहाँ पे वॉल्यूम में भी आज बहुत भारी उछाल था। पिछले एक महीने पहले इसका फाइव करोड़ का वॉल्यूम था, वन करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी। वन वीक पहले इलेवन करोड़ का वॉल्यूम था, टू करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी। और फ्राइडे को टेन करोड़ का वॉल्यूम था, टू करोड़ की डिलीवरी उठाई गई, लेकिन आज ट्वेंटी फोर करोड़ का बहुत ही बम्पर वॉल्यूम हुआ। तो यहाँ पे देख सकते हो कि इसकी परफॉर्मेंस बहुत ही बेहतर है। अभी चार सितंबर की बात करें तो ये स्टॉक एक सौ चौवन के आसपास था और उस दिन भी ग्यारह पॉइंट छह परसेंट की ज़बरदस्त तेजी बनी थी। लेकिन पाँच सितंबर को स्टॉक एक सौ छप्पन के आसपास रहा, एक पॉइंट पाँच परसेंट की तेजी बताई। छः सितंबर को स्टॉक के अंदर प्रॉफिट बुकिंग आई और एक सौ उनचास पर फिर से स्टॉक आया चार पॉइंट चार परसेंट की गिरावट के साथ में। लेकिन अगर हम सेवन सितंबर की बात करें, स्टॉक फिर से एक सौ तिरेपन पॉइंट नौ जीरो पर पहुंच गया टू पॉइंट सेवन परसेंट की तेजी के साथ में। और आठ सितंबर की बात करें तो स्टॉक एक सौ बासठ के आसपास था, पाँच पॉइंट आठ परसेंट की ज़बरदस्त तेजी के साथ। तो ये देख सकते हो कि पिछले दो ट्रेडिंग सेशन में भी लगभग दस प्रतिशत के आसपास की तेजी बनी थी और आज तो लगभग सत्रह परसेंट की शानदार तेजी, तो बहुत बेहतर रिटर्न दिया स्टॉक ने।
पिछले दो साल में स्टॉक ने पाँच सौ बीस परसेंट का ज़बरदस्त रिटर्न दिया है। सिर्फ वन ईयर की बात करें तो स्टॉक ने चार सौ उनसठ परसेंट का बम्पर रिटर्न दिया है। सिक्स मंथ में ही स्टॉक ने एक सौ चौरासी परसेंट का ज़बरदस्त रिटर्न दिया है, यानी पैसे आपके डबल नहीं बल्कि तीन गुना हुए। थ्री मंथ के हिसाब से इक्यावन परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न है, वन मंथ के हिसाब से देखें तो पचास परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न है और सिर्फ वन वीक में भी बाईस परसेंट की शानदार तेजी बनी है। वन डे के हिसाब से लगभग सोलह परसेंट की तेजी है। ओवरऑल रिटर्न बहुत ज़बरदस्त है। तो ये जो तेजी बनी G twenty के दौरान देखें तो जो एक बहुत बड़ी यहाँ पे देखें तो एक एग्रीमेंट साइन हो जिसके तहत एक नया रेलवे और शिप कॉरिडोर बनाया जाएगा जो इंडिया से लेकर मिडिल ईस्ट होकर साउथ एशिया तक जाएगा और साउथ एशिया से आप देखें तो यू एस तक जाने वाला है। और ये बहुत बड़ी एक डील है। इस एग्रीमेंट के बाद रेल विकास निगम हो, टीटागढ़ रेल सिस्टम हो या फिर Jupiter wagon, Texmo rail, I R C T C, RailTel, I R F C, सभी शेयरों में दो से लेकर चौदह प्रतिशत की बम्पर तेजी देखने को मिली। अब यहाँ पे इस तेजी को लेकर जो बड़े इन्वेस्टर विजय केडिया, उनका कहना है कि रेलवे के जो शेयरों में और डिफेंस के शेयरों में ये तेजी तो अब शुरुआत हुई है, आने वाले समय इन शेयरों में बहुत ज़बरदस्त तेजी बनने वाली है और ये काफ़ी तेज़ी से ऊपर जा सकते हैं। तो उनके हिसाब से इस समय इनकी ग्रोथ की अपॉर्चुनिटीज़ को देख के रेलवे के शेयरों में इन्वेस्टमेंट की सलाह दी है विजय केडिया ने। R V N L को लेकर यहाँ पे देखोगे जी चोकलिंगम जो फाउंडर है, मैनेजिंग डायरेक्टर है इक्विनॉमिक्स रिसर्च, उनका कहना है कि इस समय स्टॉक में आपको प्रॉफिट बुक करना चाहिए। R V N L में बहुत ज़बरदस्त स्टॉक दौड़ चुका है और ऐसे में एक बार इन रेलवे के शेयर में प्रॉफिट बुकिंग की संभावना बन रही है। तो काफ़ी तेज़ी से स्टॉक दौड़े हैं, स्पेशली R V N L. तो यहाँ पे चोकलिंगम के हिसाब से एक बार प्रॉफिट बुकिंग करनी चाहिए, ये उनका राय है। अब हम चलते हैं I R F C की तरफ। देख सकते हो स्टॉक की शुरुआत इक्यासी पॉइंट सेवन जीरो पर हुई और पॉजिटिव ही शुरुआत हुई क्योंकि क्लोजिंग थी फ्राइडे की seventy seven point one zero के आसपास, eighty four point eight zero का हाई बना, यानी अपर सर्किट लग गया। टेन परसेंट की यहाँ पे सर्किट लिमिट थी, इस वजह से अपर सर्किट लग गया। लो है वो eighty one point five zero का है। अंत में देख सकते हो कि अपर सर्किट में ही क्लोजिंग थी टेन परसेंट के सर्किट के साथ में। सर्किट लिमिट ज़्यादा होती तो ये स्टॉक भी ट्वेंटी परसेंट तक भी जा सकता था। और आज इसने एक नया इतिहास रचा है। आप देख सकते हो कि यह वन लाख करोड़ के मार्केट कैप में शामिल हो गई, इंडिया की top ten P S U company में शामिल हो गई और इसने अपनी एक अपनी जगह बता दी है कि ये कंपनी अब क्या है। तो यहाँ पे अगर आप देखें तो सबसे बड़े मार्केट कैप के साथ नंबर वन पे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया है, जिसका market cap five point two six lakh crore का है। और Life Insurance Corporation of India number two पर है, जिसका four point two eight lakh crore का मार्केट कैप है। एन टी पी सी number तीन पर है, जिसका two point three three lakh crore का मार्केट कैप है। फिर O N G C number चार पे है, जिसका market cap two point three two lakh crore का है। Power Grid Corporation of India number पाँच पे है, जिसका market cap one point eight one lakh crore का है। उसके बाद आपको कोल इंडिया दिखाई देगा, जिसका market cap one point seven two lakh crore का है। फिर हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स, जिसका market cap one point three seven lakh crore का है।
और उसके बाद S B I life insurance company जिसका market cap one point three five lakh crore का है। उसके बाद आपको इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन दिखाई देगा जिसका market cap one point three four lakh crore का है। उसके बाद आपको नंबर दस पे I R F C दिखाई देगा जिसका market cap one point zero nine lakh crore तक पहुंच गया है। तो आप समझ सकते हो इसकी कितनी वैल्यूएबल कंपनी बन चुकी है। काफ़ी लोग ये तो छोटा पेनी स्टॉक ऐसे बोल के इसको इग्नोर करते थे। मैंने आपको लगातार बोला जब इसका I P O आया था कि इसके अंदर वो पोटेंशियल ही आने वाले समय आपको एक अच्छा रिटर्न देगा, लोग बात नहीं मानते थे। अब आप देख सकते हो इंडिया की टॉप टेन पी एस यू में शामिल हो चुके हैं I R F C. बहुत ही शानदार इसका बिजनेस है। अब आप देख सकते हो कि I R F C का रूप तो साफ दिख रहा है और आप देख सकते हो कि जिस तरह से अपर सर्किट लगा ये इशारा है कि ये स्टॉक आने वाले समय कमाल कर सकता है। इसका जो मार्केट कैप है इस समय one lakh ten thousand seven hundred sixty eight crore point six crore तक पहुंच गया और इसके एंटरप्राइजेस की वैल्यू देख सकते हो कि करीब five lakh twenty thousand two hundred forty three crore तक पहुंच गया है। और देख सकते हो कि इस G twenty का जो सम्मेलन हुआ इसमें जो अनाउंसमेंट हुई सबसे बड़ी, इसमें आप देखें तो Italy, France, Germany, U A E, Saudi अरब के सहयोग से एक भारत मध्य आप देख सकते हो कि मध्य पूर्व में जो एक आप देखें तो I M E C बनाने जा रहा है। ये जो कॉरिडोर होगा रेलवे कॉरिडोर, ये एक देखें तो इकोनॉमिक कॉरिडोर है जो इंडिया से शुरू होगा। तो आप देख सकते हो इसमें रेलवे कनेक्टिविटी दी जा रही है और साथ में समुद्र के माध्यम से, शिप के माध्यम से होगी कनेक्टिविटी। I M E C में दो अलग अलग गलियारे शामिल है। पूर्वी गलियारा भारत को अरेबियन गल्फ से जोड़ता है और उत्तरी गलियारा अरेबियन गल्फ को यूरोप से जोड़ता है। इस महत्वाकांक्षी परियोजना में ship to rail transit network बनाने के लिए रेलवे लाइन बनाना भी शामिल है और इसका उद्देश्य है मौजूदा समुद्री और सड़क परिवहन मार्गों को मदद करना। यह Bharat, U A E, Saudi Arab, Israel, Europe के बीच जो भी प्रोडक्ट है उसका आप देखें इंपोर्ट एक्सपोर्ट करने के काम आएगा यह रास्ता। इससे आप देखें तो बहुत कम हो जाएगी कॉस्ट, जो भी ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट है उसमें काफ़ी ज़्यादा कमी आ जाएगी। सबसे बड़ी बात है कि इंडिया इस समय अगर आप देखें तो डिजिटल क्रांति में तो आगे है ही, साथ में आप देखें तो ग्रीन हाइड्रोजन बनाने जा रहा है और जिसको अब विश्व के काफ़ी देशों में उसको एक्सपोर्ट करना है, तो ये रास्ता बहुत काम आने वाला है। यहाँ पे इंडिया इलेक्ट्रिसिटी कनेक्टिविटी और डिजिटल कनेक्टिविटी पर भी आगे गौर करे, उसके लिए केबल बिछाने की योजना चल रही है। अभी फिलहाल इसके लिए कोई एग्रीमेंट साइन नहीं हुआ किसको ये काम मिलेगा, लेकिन आप देख सकते हो कि I R F C जो उन्नीस सौ छियासी से आप देखें तो रेलवे को फाइनेंस प्रोवाइड करने वाली कंपनी है और इसका फ़ायदा इस सेक्टर का इसको मिलने वाला है। इसके अलावा अगर R V N L देखें तो रेलवे के इंफ्रा प्रोजेक्ट करती है, उनके पास तो देख सकते हो कि वंदे भारत का भी बड़ा टेंडर मिला है, ऐसे में इस कंपनी को बेनिफिट मिल सकता है। रेलवे के प्रोजेक्ट करने का इनके पास अनुभव भी है, तो इन दोनों कंपनियों के लिए काफ़ी फ़ायदे का सौदा होने वाला है और दूसरे जो रेलवे के शेयर है उनको भी बहुत सारा बेनिफिट मिलने वाला है इस बड़े इस फैसले के बाद। तो ऐसे में लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर के लिए बहुत अच्छा मौका है, इन दोनों स्टॉक में दाव लगाए। शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर है तो आप प्रॉफिट बुक के बारे में सोच सकते हैं, काफ़ी अच्छे स्टॉक दौड़ चुके हैं, अब प्रॉफिट बुकिंग की संभावना बनेगी। और जैसे कि अब सरकार ओ एफ एस लाने के बारे में सोच रही थी I R F C का, तो एक बार हंड्रेड के क्रॉस करने के बाद यहाँ पर भी ओ एफ एस आने की संभावना फिर से बन सकती है, क्योंकि अब आप देख सकते हो कि आने वाले दो तीन ट्रेडिंग सेशन में ये हंड्रेड को क्रॉस कर जाएगा, तो हंड्रेड के ऊपर जाने के बाद ओ एफ एस आ सकता है। तो इसकी संभावना भी अब बन रही है क्योंकि प्राइस बढ़ चुकी है। ऐसे में अब उन लोगों की चिंता भी खत्म हो गई कि प्राइस बहुत नीचे आ जाएगी, तो ऐसा कुछ है नहीं। अभी हंड्रेड के ऊपर जाके अगर वन हंड्रेड ट्वेंटी या थर्टी के आसपास का भी ओ एफ एस आता है तो प्राइस हंड्रेड के ऊपर ही रहेगी, तो चिंता की कोई बात नहीं। और इसमें एक लॉन्ग टर्म नजरिए का लेके आप निवेश कर सकते हैं। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बारे ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.